माइनिंग और मिनरल सेक्टर की भारत सरकार की कंपनी कोल इंडिया लिमिटेड के आगे जाकर भविष्य में coal India share price target 2024, 2025, 2026, 2030 तक क्या हो सकते हैं, इसकी जानकारी इस आर्टिकल में देने वाले हैं। Coal India share price target 2024। Company का कुल मार्केट कैप दो लाख तिहत्तर हज़ार उनतालीस दशमलव छः आठ करोड़ का है और कंपनी वर्तमान में पूरी तरह से कर्ज मुक्त है, जिसके तहत कंपनी का साल 2024 में पहला टारगेट आपको पाँच सौ रुपये और दूसरा टारगेट पाँच सौ पचास रुपये तक जा सकता है। Coal India share price target 2025। Company के पिछले तीन साल का रेवेन्यू ग्रोथ इकतीस दशमलव सात चार प्रतिशत का दर्ज है, जो अच्छा है और भविष्य में भी कंपनी ऐसे ही ग्रोथ करती है तो साल 2025 में आपको इसका पहला टारगेट पाँच सौ पचहत्तर रुपये और दूसरा टारगेट छह सौ दस रुपये तक जा सकता है। Coal India share price target 2026। Company का प्रमोटर्स की होल्डिंग तिरसठ दशमलव एक तीन प्रतिशत की है, जो काफ़ी अच्छी और साथ में कंपनी के डिविडेंड यील्ड पाँच दशमलव चार छः प्रतिशत का दर्ज है, जो काफ़ी अच्छा है, जिसके तहत साल 2026 में इसका पहला टारगेट आपको छह सौ चालीस रुपये, दूसरा टारगेट छह सौ अस्सी रुपये तक जा सकता है। Coal India share price target 2030। Company के पाँच साल पहले कुल नेट सेल्स एक हज़ार तैंतालीस दशमलव आठ तीन करोड़ के थे और अब पाँच साल बाद मार्च 2023 में दो हज़ार एक सौ बयासी दशमलव छः शून्य करोड़ के हुए हैं। मतलब कंपनी लगातार ग्रोथ कर रही है, तो ऐसे ही ग्रोथ साल 2030 तक करती है तो इसमें पहला टारगेट आपको पंद्रह सौ रुपये और दूसरा टारगेट सत्रह सौ रुपये तक जा सकता है। Coal India Share की मजबूती। वर्तमान में कंपनी पूरी तरह से कर्ज मुक्त है। कंपनी के पास एक हज़ार एक सौ चौहत्तर दशमलव आठ नौ करोड़ की फ्री कैश मौजूद है। कंपनी के प्रमोटर्स की होल्डिंग तिरसठ दशमलव एक तीन प्रतिशत की है। डिविडेंड यील्ड पाँच दशमलव चार छः प्रतिशत का है। कंपनी ने पिछले एक साल में एक सौ चार प्रतिशत के रिटर्न। पिछले तीन साल का रेवेन्यू ग्रोथ इकतीस दशमलव सात चार प्रतिशत का दर्ज है। Coal India Share की कमजोरी। कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ पिछले तीन साल का नौ दशमलव चार आठ प्रतिशत का है, जो कम है। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।